Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. आज की क्लास में देखिए हमें फाइनेंस और बैंकिंग अफेयर्स के वीकली करंट अफेयर में 23 अक्टूबर से 29 अक्टूबर तक की सारी न्यूज को कवर करना है कि फाइनेंस और बैंकिंग की दुनिया में क्या-क्या नया हुआ है, कौन से स्टेट ने क्या अचीव किया है, ये सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, उसके बाद एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाएगा, उसका आंसर आपको करना है। आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मैं करना चाहती हूँ। हमारी ऐप पर टारगेटेड 2024 एसएससी का बैच जो है वो आ चुका है। जनरल अवेयरनेस कंप्लीट उसके अंदर हो जाएगी, रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी, डाउनलोडेबल पीडीएफ्स मिलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का डिस्कशन भी साथ में ही होगा, 10 मॉक टेस्ट पेपर आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे फॉर your practice. और अगर आपको कोई डाउट है तो आप लाइव तरीके से, यानी कि लाइव या इंटरेक्शन से आप हमारे टीचर से, हमारी फैकल्टी से अपने डाउट पूछ सकते हैं। तो ये नए-नए फीचर्स जो हैं हमने अपने कोर्स में इनरोल किए हैं, आप जल्दी से ऐप पर जाके इस कोर्स का बाकी डिटेल देख सकते हो। ठीक है, अपनी न्यूज को हम शुरू करते हैं। सबसे पहली न्यूज आज की क्लास की क्या है कि Kerala भारत का वो पहला स्टेट बन गया है जिसके सभी डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर Hallmarking center जो है वो इस्टेब्लिश हो गए हैं। आज तक कोई भी स्टेट ऐसा नहीं था जिसके सारे डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर Hallmarking center बन गया हो। है हर स्टेट के अंदर, लेकिन सभी डिस्ट्रिक्ट्स में नहीं है। Kerala पहला स्टेट बन गया है जिसके सभी डिस्ट्रिक्ट्स में Hallmarking center बन गए हैं। चौदह स्टेट, चौदह डिस्ट्रिक्ट्स हैं, चौदह डिस्ट्रिक्ट्स हैं Kerala में, और चौदह के चौदह यानी फोर्टीन के फोर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर Kerala में Hallmarking center बन चुका है। हाल ही में इदुकी के अंदर, जो डिस्ट्रिक्ट इदुकी है Kerala का, उसके अंदर ये सेंटर बन गया है। आदिमाली के अंदर ये बन गया है, और पहले बारह डिस्ट्रिक्ट्स में था, अब बाकी दो के अंदर भी बन गया है। तो ये चौदह के चौदह डिस्ट्रिक्ट्स को अब कवर कर रहा है। Kerala जो है गोल्ड बिजनेस का एक हब है, Kerala गोल्ड बिजनेस का एक हब है और पूरे भारत की एक रिलायबल मार्केट है। ठीक है, प्योरिटी के लिए जाना जाता है Kerala. उसके बाद Kerala के गोल्ड बिजनेस की बात करें तो एक लाख करोड़ से भी ज्यादा, मतलब ढाई सौ टन से भी ज्यादा जो है, ढाई सौ टन से भी ज्यादा का जो गोल्ड है एनुअल सेल वहां पे होती है। एक लाख करोड़ से भी ज्यादा की एनुअल सेल जो है वो होती है Kerala गोल्ड बिजनेस के अंदर। और वहां पे बारह हजार गोल्ड मर्चेंट्स हैं, बारह हजार गोल्ड मर्चेंट्स हैं, ठीक है। और bureau of Indian standard registration जो है सभी की है, ऑलमोस्ट सभी की है, ठीक है, सब लोग बीआईएस में रजिस्टर्ड है। फिर उसके बाद आगे अगर हम बढ़े तो Hallmarking होता क्या है।
Hallmarking देखो, गोल्ड की ज्वेलरी, सिल्वर की ज्वेलरी या बाकी आर्टिफैक्ट्स इंडिया के अंदर जो हैं उनकी प्योरिटी के लिए एक सिक्स डिजिट्स का नंबर दिया जाता है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के द्वारा, जिसको हम हॉलमार्क कहते हैं। मैनुअल तरीके से ज्वेलरी के ऊपर ये Hallmarking लगाई जाती है। This system is administered by Bureau of Indian Standard. ये पूरा system Bureau of Indian Standard जो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है भारत के अंदर अंडर इंडियन स्टैंडर्ड एक्ट 2016, उसके द्वारा प्रमाणित किया जाता है। हॉलमार्क के अंदर क्या होता है, मेटल की प्योरिटी का विश्वास हो जाता है। Hallmarking center पे जाके आप कहीं पे भी उन ज्वेलरीज को चेक करवा सकते हो, ऑल ओवर इंडिया के अंदर उनको कहीं भी बेच सकते हो, ठीक है, अगर Hallmarking है तो। दो ग्राम से कम की जो ज्वेलरी है वहां पे Hallmarking हो ना हो वो तो है वॉलंटरी, लेकिन दो ग्राम से ज्यादा की जो ज्वेलरी होती है वहां पे Hallmarking लगवाना बहुत ज्यादा मैंडेटरी है, ये रूल बना हुआ है। अब हम अगर hallmark unique identification number H U I D की बात करें तो इसमें सिक्स अल्फा न्यूमेरिक कोड्स होते हैं, यानी अल्फाबेट्स भी हैं और न्यूमेरिक्स भी हैं, ठीक है। हर पीस ऑफ ज्वेलरी के ऊपर आपको ये मिलेगा, दो ग्राम से ज्यादा वाली पे मैंडेटरी है, कम वाली पे क्या पता ना भी मिले, ठीक है। The jewellery is stamped with the unique number. Jewellery के ऊपर आपको स्टैम्प मिलेगी, आप पिछली साइड जैसे रिंग विंग आपने भी पहनी हुई है अगर, तो आप उसके पीछे देखना आपके जूलर का टैग वहां होगा और साथ में Hallmarking पाएगी, सिक्स डिजिट का नंबर जो है वहां पे लिखा होगा, ठीक है। Consumers can use the H U I D to track their jewellery online. आप अपनी ज्वेलरी को ऑनलाइन ट्रैक करने के लिए भी इस नंबर का यूज कर सकते हो, जो ये सिक्स डिजिट का अल्फा न्यूमेरिक नंबर है। इसके बाद नेक्स्ट न्यूज क्या है, Mobikwik's Zaakpay get in principle nod from RBI to operate as a payment aggregator. इसमें देखो कुछ नए वर्ड्स आ रहे हैं। एक तो इन प्रिंसिपल, ये इन प्रिंसिपल अप्रूवल क्या होता है? पहले क्या होता था स्टूडेंट्स कि आरबीआई ना ये कहता था मैं फला साल में ही अप्रूवल दूंगा, उसी साल एप्लीकेशन निकलेगा। लेकिन इन प्रिंसिपल अप्रूवल के अंदर क्या होता है, जैसे ही आप आरबीआई की शर्तें पूरी कर देते हो, आप किसी भी चीज के लिए एलिजिबल हो जाते हो, आपको एक्स वाई जेड चीज का लाइसेंस मिल जाएगा। मतलब कोई डेट नहीं बताई हुई कि फला दिन आपको फॉर्म भरना है फिर आपको ये लाइसेंस मिलेगा। जब भी जिस भी समय आप आरबीआई की कंडीशंस को पूरा कर देते हो उसी समय उसी वक्त आपको उस चीज का एक्सेस मिल जाता है। इसको कहते हैं इन प्रिंसिपल अप्रूवल। अब देखो हुआ क्या, जो Mobikwik है, Mobikwik ने 2021 में आरबीआई को एप्लीकेशन डाला कि मुझे payment Aggregator का लाइसेंस दे दिया जाए, मैं payment Aggregator की तरह काम करना चाहता हूं। अब आपके दिमाग में सवाल आएगा payment Aggregator क्या होता है। Payment Aggregator क्या होता है जो अलग अलग मर्चेंट्स से पेमेंट करवा सके। जैसे अभी आप देखते हो ना, रेजर पे से हम कितनी सारी पेमेंट कर देते हैं, पेटीएम से हम कितनी सारी पेमेंट कर देते हैं, चाहे आप कहीं पे भी खड़े हो, कितनी सारी ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस आपकी रेजर पे से होती है। तो रेजर पे एक payment Aggregator है, पेमेंट को एग्रीगेट करता है, इकट्ठा करता है, मर्चेंट्स को कह रहा है मेरे माध्यम से आप पैसा दूसरी जगह भेज सकते हो। तो Mobikwik ने भी आरबीआई से ये लाइसेंस मांगा था। तब आरबीआई ने ये कहा कि आपके पास कम से कम 15 करोड़ का कैपिटल होना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली 2021 में Mobikwik के पास 14.3 करोड़ रुपया ही था, 14.3 करोड़ यानी इनएलिजिबल हो गया। अब जैसे ही Mobikwik के पास पैसा ज्यादा हुआ तो उन्होंने फिर से आरबीआई को एप्लीकेशन दिया और आरबीआई ने अब की बार उनको अप्रूवल दे दिया है कि आप पेमेंट गेटवे और payment Aggregator की तरह काम कर सकते हो, इसलिए ये न्यूज में आया है। I hope आप लोग समझ गए हो। और इसका जो payment Aggregator होगा उसका नाम क्या होगा? जैक पे। क्या नाम होगा? जाक पे, जाक पे, ठीक है। तो ये पूरी बात थी जो मैंने आपको बताई। यहाँ पे यही लिखा हुआ है कि आरबीआई ने 2021 में इसकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया था। क्यों कर दिया था? क्योंकि इसके पास कम से कम जो नेटवर्थ डिमांडेड था वो नहीं था, 15 करोड़ होना चाहिए, इसके पास 14.3 करोड़ था, जिसके चलते इसका लाइसेंस जो है वो कैंसिल हो गया। आरबीआई ने गाइडलाइंस जारी की हुई थी payment Aggregator और पेमेंट गेटवे को लेके। पेमेंट गेटवे क्या होता है? जैसे आपके कार्ड्स होते हैं ना, debit card, credit card, ATM, RuPay card, ये सब पेमेंट गेटवे है, मास्टर कार्ड, वीजा कार्ड। ये क्या करते हैं? अलग अलग ऑल ओवर बैंक्स से नेटवर्किंग करते हैं, ऑल ओवर इंडिया या वर्ल्ड के अंदर मर्चेंट से नेटवर्किंग करते हैं और फिर उनकी पेमेंट अपने माध्यम से करवाते हैं, ठीक है। तो payment Aggregator और पेमेंट गेटवे क्या होता है ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद कैपिटल रिक्वायरमेंट कितनी चाहिए होती है, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग payment Aggregator है लाइक रेजर पे, उनके लिए क्या कंडीशन है कि आपका नेटवर्थ 15 करोड़ होना चाहिए 31 मार्च 2021 से पहले पहले नेटवर्थ 15 करोड़ का होना चाहिए और थर्ड फाइनेंशियल ईयर यानी 31 मार्च 2023 तक आपका नेटवर्थ 25 करोड़ होना चाहिए। ये है एग्जिस्टिंग payment Aggregator के लिए। अब जो न्यू payment Aggregator आएँगे उनके लिए क्या कहा है कि आपका मिनिमम नेटवर्थ 15 करोड़, जिस समय आप एप्लीकेशन लगा रहे हो उस समय आपका मिनिमम जो पैसा है, मिनिमम नेटवर्थ आपका 15 करोड़ होना चाहिए और आपको 25 करोड़ का नेटवर्थ हमेशा ही उसके बाद मेंटेन करके रखना पड़ेगा, ठीक है। जिस समय एप्लीकेशन लगा रहे हो 15 करोड़ और फिर थर्ड फाइनेंशियल ईयर से 25 करोड़ और उसके बाद हमेशा ही 25 करोड़ आपको मेंटेन करके रखना पड़ेगा। तो ये बात आरबीआई की गाइडलाइंस में लिखी है।
ऑन बोर्डिंग क्या होता है? ऑन बोर्डिंग होता है कि आप नए नए मर्चेंट्स को जोड़ सकते हो। आप नए नए जैसे अमेज़न को, ठीक है, जैसे फ्लिपकार्ट को, ये जो मर्चेंट्स हैं या अलग अलग दुकान दुकान वाले हैं उनको आप जोड़ सकते हो, अलग अलग मॉल्स हैं उनको आप जोड़ सकते हो, इसको कहते हैं ऑन बोर्डिंग। तो जो एग्जिस्टिंग थे उनको भी कहा आप ऑन बोर्ड कर सकते हो कुछ न्यू मर्चेंट्स की पेमेंट को, और जो नए आ रहे हैं उनको भी कहा। लेकिन ये बात याद रखोगे, जो रेजर पे है, पेयू है, कैश फ्री है, पेटीएम है, इनको इन प्रिंसिपल अप्रूवल तो मिल गया है, लेकिन फिर भी इनको कहा है आप नए मर्चेंट्स को ऑनबोर्ड नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि काफी समय से हैं और नए नए payment Aggregators को मौका दिया जाना चाहिए, इसलिए पुराने वालों को थोड़ा सा रिस्ट्रिक्ट कर दिया कि जो ये पुराने payment Aggregator है ये और मर्चेंट्स को ऐड नहीं कर सकते, नए मर्चेंट्स को ऐड नहीं कर सकते। Mobikwik की बात करें तो इसके फाउंडर हैं बिपिन प्रीत सिंह और उपासना ताकू। एमडी और सीईओ है इसके बिपिन प्रीत सिंह। इसके हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा और एस्टैब्लिश्ड इन 2009। नेक्स्ट न्यूज है, बैंक ऑफ बड़ौदा ने एक नया सेविंग अकाउंट बॉब लाइट करके जारी किया है। इस अकाउंट की खासियत क्या है? इस अकाउंट की खासियत यह है आप जीरो बैलेंस रख सकते हो लाइफ टाइम। ऐसा होता है ना, कम से कम इतना रुपया तो आपको मेंटेन करके रखना ही पड़ेगा, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। आप जीरो बैलेंस के साथ पूरी लाइफ टाइम गुजार सकते हो। हाँ, लेकिन अगर आपको इनका प्लैटिनम डेबिट कार्ड चाहिए तो क्वार्टरली बेसिस पे आपका कुछ मिनिमम बैलेंस होना चाहिए। अगर आपको इनका प्लैटिनम डेबिट कार्ड चाहिए तो वो क्या है, वो जो क्वार्टरली एवरेज बैलेंस है वो कितना है, वो लोकेलिटी पे बेस कर रहा है। अगर आप अगर आप मेट्रो या अर्बन एरिया में रह रहे हो तो कम से कम आपके खाते में तीन हजार होने चाहिए, तब आपको ये रुपे प्लैटिनम डेबिट कार्ड मिलेगा। अगर आप सेमी अर्बन एरिया में रह रहे हो तो आपके पास दो हजार रुपए अकाउंट में होने चाहिए हर वक्त, और अगर आप रूरल एरिया से बिलोंग करते हो तो हजार रुपए हर वक्त आपके खाते में होने चाहिए to receive this RuPay platinum debit card. ठीक है, अदरवाइज अगर आप कार्ड यूज नहीं कर रहे तो जीरो बैलेंस के साथ भी आप इसको कंटिन्यू कर सकते हो। क्वालिफिकेशन या एलिजिबिलिटी क्या है, आप भारत के रेजिडेंट होने चाहिए और आपकी उम्र दस साल से ज्यादा हो। दस साल से ज्यादा यानी माइनस का खाता भी इसमें खुल सकता है। दस साल से ज्यादा आपकी उम्र होनी चाहिए। ठीक है, डेबिट कार्ड पे कोई एनुअल फी जो है वो नहीं लगेगी अगर आपका Q A B quarterly average base जो है वो मेंटेन है। अगर वो मेंटेन नहीं है तो आप पर फीस लगेगी डेबिट कार्ड की। अब ये क्यों कर रहे हैं, फेस्टिव सीजन चल रहा है तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने अपने फेस्टिव कैंपेन को अनवील किया है जिसका नाम क्या है, बैंक ऑफ बड़ौदा के संग त्योहार की उमंग। ये जो इनका कैंपेन है ये इकतीस दिसंबर 2023 तक चलेगा। इसके अंदर चार सेविंग अकाउंट जो है वो इन्होंने इशू किए हैं, लॉन्च किए हैं। एक तो light saving account, minimum balance कुछ नहीं चाहिए। दूसरा बी आर ओ यानी ब्रो सेविंग अकाउंट जिसमें zero balance saving account students के लिए, सोलह से पच्चीस साल के स्टूडेंट्स के लिए।
फिर माई फैमिली माई बैंक, यानी कि पूरी फैमिली के लिए परिवार अकाउंट जिसको कहते हैं, पूरी फैमिली के लिए ये खाता। फिर नॉन रेजिडेंट इंडियंस के लिए भी एक पावर पैक्ड अकाउंट इन्होंने लॉन्च किया है। तो ये चार तरीके के अकाउंट इन्होंने फेस्टिव कैंपेन चलाने के लिए लॉन्च किए हैं, ठीक है। फिर बैंक ऑफ बड़ौदा ने अलग-अलग कंपनी के साथ पार्टनरशिप या कोलैबोरेशन किया है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स की है, कुछ गिफ्ट आइटम्स की है, ड्यूरेबल गुड्स की है, ट्रैवल, फूड, फैशन, क्योंकि इस समय शॉपिंग ज्यादा होगी। बैंक ऑफ बड़ौदा के कार्ड पे अलग-अलग आपको डिस्काउंट्स देखने को मिलेंगे। तो ये सारी बातें यहाँ पे बताई गई है। बैंक ऑफ बड़ौदा की बात करें तो एमडी सीईओ इसके देवदत्त चंद हैं। हेडक्वार्टर वडोदरा गुजरात में है, मुंबई महाराष्ट्र में कॉर्पोरेट सेंटर है इसका। 1908 में स्टैब्लिश हुआ और इसकी टैगलाइन है India's international bank. Next news पे मूव करते हैं, that is competition commission of India ने पहली बार, पहली बार हुआ है भारत के अतीत में, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने फर्स्ट मेंबरशिप प्राप्त कर ली है इंटरनेशनल competition network के अंदर, जो उसका स्टीयरिंग ग्रुप है दो साल के लिए। मैं आपको पहले इंटरनेशनल competition network के बारे में बता दूं। इंटरनेशनल competition network का एक स्टीयरिंग ग्रुप होता है 18 मेंबर्स का, पूरे वर्ल्ड के 18 मेंबर्स होंगे, 18 लोग होंगे। ये क्या करते हैं, ये स्टीयरिंग ग्रुप्स क्या करते हैं, ये जो ग्रुप बना है इंटरनेशनल competition network जो है, ये, ये एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म है। इसका काम क्या होता है, पूरे वर्ल्ड के अंदर कंपटीशन मेंटेन करना, अलग-अलग प्रोडक्ट्स के लिए या अलग-अलग मार्केट्स के लिए कंपटीशन को मेंटेन करना। वेबिनार के माध्यम से, सेमिनार के माध्यम से ये गाइडलाइंस देता है ताकि कंपटीशन बरकरार रहे, कंपटीशन मेंटेन रहे, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका इंटरनेशनल competition network के बारे में। अब इसका जो स्टीयरिंग ग्रुप है इसमें 18 मेंबर्स हैं ऑल ओवर वर्ल्ड के, और ये स्टीयरिंग ग्रुप क्या करता है, ये ही इस नेटवर्किंग को कब सेमिनार करना है, कब वेबिनार करना है, ये सारे काम देखता है, ठीक है। तो इसका अब इन 18 सदस्यों में से पहली बार भारत का कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया इसका मेंबर बन गया है, पहली बार CCI इसका मेंबर बन गया है। और ये 22वीं एनुअल कॉन्फ्रेंस हुई थी इनकी, वहाँ पे कहा गया कि भारत भी सदस्य है और इस, इस कॉन्फ्रेंस को होस्ट किया था Spanish national market and competition commission ने, जो बार्सिलोना स्पेन के अंदर हुई है 18 से 20 अक्टूबर 2023 के अंदर। तो पहली बार भारत भी वर्ल्ड कॉम्पिटिटिव ग्रुप के अंदर शामिल हो रहा है। This is the first time that competition commission of India has become a member of this apex body, ठीक है। दो साल के लिए हम इसके मेंबर बने हैं। 140 मेंबर कंपटीशन एजेंसीज जो है इसकी पार्टनर है, लेकिन जो स्टीयरिंग ग्रुप है वहाँ पे 18 देश, 18 देश, पूरी दुनिया के 18 देश उस स्टीयरिंग ग्रुप के मेंबर हैं, ठीक है। उसके बाद इंटरनेशनल competition network की अगर बात करें तो ये एक वर्चुअल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। वर्चुअल क्यों?
इसकी जब भी मीटिंग होगी सेमिनार या वेबिनार के माध्यम से होती है। काम क्या होता है इसका? जितने भी ग्रुप्स हैं, जितने भी टेली कॉन्फ्रेंस, टेली सेमिनार, वेबिनार के माध्यम से अपनी गाइडलाइंस देता है और ये देखता है कि ऑल ओवर वर्ल्ड में क्या कंपटीशन बरकरार है या कोई अपनी पावर्स का मिसयूज कर रहा है। इसका रोल क्या है? ग्लोबल बॉडी है और ये देखता है कि कंपटीशन लॉ इन्फोर्स हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। ठीक है, नेशनल और मल्टीनेशनल कंपनीज इसकी मेंबर हैं अलग-अलग 18 देशों की। और ICN provides a specialised yet informal platform. Special है बट इनफॉर्मल है, फॉर्मल नहीं है। ऐसा नहीं है सरकारें शामिल हो रही है, इनफॉर्मल है, मल्टीनेशनल कंपनीज और नेशनल कंपनीज इसका मेंबर बनती है। ठीक है, इसके बाद इसके स्टीयरिंग ग्रुप की बात करें तो स्टीयरिंग ग्रुप क्या कहता है कि हर दो साल के अंदर नए नए मेंबर्स को ऐड करता है। 18 मेंबर का इनका स्टीयरिंग ग्रुप होता है। हर दो साल के बाद कुछ मेंबर्स को इंक्लूड करता है और ये 2001 में बना है। इसका जो चेयर, चेयर मतलब कि इसका जो हेड ऑफिस है वो जर्मनी के अंदर है। ठीक है, और मेंबर एजेंसीज इसकी 143 मेंबर है। स्टीयरिंग ग्रुप की 18 है और इस इंटरनेशनल कंपटीशन नेटवर्क के 143 मेंबर हैं। कंफ्यूज नहीं होना है, भारत उन 18 में शामिल हुआ है। नेक्स्ट न्यूज है, स्वरूप मोहांती को Mirae AMC asset management company Mirae, ठीक है, इसका वीसी वाइस चांसलर जो है वो अपॉइंट कर दिया है। फर्स्ट नॉन कोरियर वीसी होगा ये, फर्स्ट नॉन कोरियन वीसी होगा, अभी तक कोरियन वीसी ही लगे हैं यहाँ पे। फर्स्ट नॉन कोरियन वीसी होगा ये मिराई एसेट फाइनेंशियल ग्रुप का। ठीक है, अगर इस एसेट फाइनेंशियल ग्रुप की बात करें तो ये एशिया का leading independent financial service company है, independent financial service company. Asset management company जो है ये एसेट म्यूचुअल फंड की एक, एक सब्सिडरी है। ठीक है, बस आपको इतनी सी बात पता होनी चाहिए। ये कोरिया बेस्ड एक कंपनी है जिसके वीसी जो है वो स्वरूप मोहंती को अपॉइंट कर दिया है। ठीक है, और इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है। इसके बाद आगे नेक्स्ट न्यूज क्या है, ये एक रिपोर्ट आई एसबीआई की, पीएम स्वनिधि स्ट्रीट वेंडर्स के लिए एक स्कीम चलाई गई थी, पीएम स्वनिधि। एसबीआई ने एक रिपोर्ट जारी की और उस रिपोर्ट में यह कहा गया कि इसमें से 75% जो कैंडिडेट्स हैं, जो बेनिफिशियरी हैं, वो नॉन जनरल हैं। नॉन जनरल मतलब जनरल कैटेगरी के नहीं है, वो या तो अदर बैकवर्ड क्लास के हैं या एससी एसटी है या महिलाएं हैं। 43% महिलाएं हैं, बाकी एससी एसटी और ओबीसी कैटेगरी के लोग हैं। एसबीआई ने ये रिपोर्ट जारी की है, PM SVANidhi strengthens the country's social fabric by empowering by empowering grassroot market mavericks. ये पूरी थीम थी इस रिपोर्ट की, पूरी टैगलाइन थी इस रिपोर्ट की, जिसमें कहा गया 75% बेनिफिशियरी जो है वो नॉन जनरल कैटेगरी के हैं। ठीक है, ये जो पूरी रिपोर्ट जारी की वो सौम्य कांति घोष जो सीईओ है एसबीआई की, उसको उसने जो है वो ये जारी किया है कि 75% नॉन जनरल कैटेगरी के हैं। सेक्शनल बेनिफिट की बात करें तो 44% तो अदर बैकवर्ड कैटेगरी के हैं, 22% इसमें एससी और एसटी कास्ट के लोग हैं और 43% जो है वो महिलाएं हैं। PM SVANidhi जो है वो ministry of housing and urban affairs ने 2020 में लॉन्च किया था। पूरा नाम है प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि। इसके अंदर माइक्रो क्रेडिट्स यानी कि छोटे-छोटे लोन्स जो हैं स्ट्रीट वेंडर्स को दिए जाते हैं। इसका काम क्या है? ताकि स्ट्रीट वेंडर्स को लोन मिलता रहे, उनका काम चलता रहे। 70 लाख लोन जो जिसकी वैल्यू 9100 करोड़ है, ये लोन दिए जा चुके हैं। हर साल लोन रीपे करना होगा, 7% का ब्याज, अ, स्ट्रीट वेंडर्स पर लगता है। परसिस्टेंसी रेशो की बात करते हैं। परसिस्टेंसी रेशो होती है पहला लोन दे दिया, दूसरा लोन ले लिया, पहला लोन चुका दिया, दूसरा लोन और ले लिया। तो ये कहा जा रहा है 68% लोग जो हैं वो 10,000 वाला फर्स्ट लोन वापस कर देते हैं और 20,000 वाला सेकंड लोन ले लेते हैं। 75% लोग जो है वो 20,000 वाला सेकंड लोन वापस कर देते हैं और 50,000 वाला थर्ड लोन रीपे, अ, ले लेते हैं। तो जो ये रेशो निकलती है second loan divided by first loan, इसको ही परसिस्टेंस रेशो कहते हैं और ये इस स्कीम की नीड को दिखा रहा है कि कितनी नीडेड है ये। ठीक है, अदर हाईलाइट्स की बात करें तो डेबिट कार्ड्स का यूज करना ज्यादा हो गया है स्ट्रीट वेंडर्स के द्वारा, लगभग 50% से बढ़ गई है ये ग्रोथ डेबिट कार्ड को यूज करना। एवरेज स्पेंडिंग 28,000 रुपए इंक्रीज हो गई है हर साल PM SVANidhi के आने के बाद। ठीक है, उसके बाद क्या बताया जा रहा है कि 65% लोग जो हैं इसमें 26 से 45 की एज ग्रुप के हैं, 63% लोग जो हैं वो 25 से नीचे के हैं या फिर 60 से ज्यादा के हैं। प्रधानमंत्री जनधन योजना का अकाउंट बेनिफिशियरी को खोला और वो लोन जो है वो उसमें जाता है। ये सारी जो बातें हैं यहाँ पे लिखी हुई है। 5.9 लाख बोरोवर इस स्कीम के 6 मेगा सिटी से हैं। सबसे ज्यादा बोरोवर्स जो है वो वाराणसी से हैं। सबसे ज्यादा बोरोवर्स कहाँ के हैं? वाराणसी के हैं। अगली न्यूज क्या कहती है? कोटक महिंद्रा बैंक जो है वो NESL के साथ e-Bank Guarantee इशू करने के लिए पार्टनरशिप कर रहा है। कोटक महिंद्रा बैंक ने NESL national e governance service limited के साथ पार्टनरशिप किया है कि अब जो बैंक गारंटी होगी वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में जारी की जाएगी। e-Bank Guarantee क्या होता है? बैंक गारंटी क्या होता है समझो, जैसे मैंने लोन लिया, मुझे लोन लेना है किसी XYZ कंपनी से, अब बैंक मेरे बिहाफ पे ये प्रॉमिस कर रहा है उस कंपनी को कि आप ये लोन इसको दे दो, ये वापस नहीं करती है तो हम इसकी गारंटी लेते हैं, हम ये पैसा आपको देंगे। इसको कहते हैं बैंक गारंटी। तो अब कोटक महिंद्रा बैंक ने national e governance service limited के साथ पार्टनरशिप कर दिया कि गारंटी हम लेंगे, आप इलेक्ट्रॉनिकली जनरेट कर देना। ठीक है, ये न्यूज थी, ज्यादा इसमें कुछ नहीं है, जो बात बताने की थी वो मैंने आपको बता दी। इसके बाद नेक्स्ट न्यूज है India to surpass Japan to become second largest economy in Asia by 2030। S and P global का परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स आता है और ये मैनेजर इंडेक्स ये कहता है कि इंडिया जो है वो एशिया का सेकंड लार्जेस्ट economy बन जाएगा 2030 तक जापान को क्रॉस करके। Largest economy China, then Japan, then India, तीसरा है अभी। अब ये कहा जा रहा है 2030 तक इंडिया सेकंड रैंक पे आ जाएगा, जापान थर्ड पे चला जाएगा। ठीक है, इंडिया जो है विश्व की भी तीसरी सबसे बड़ी economy बन जाएगी, अभी तो फिफ्थ है हम, ठीक है, साढ़े तीन trillion dollar, three point five trillion dollar के साथ अभी हम फिफ्थ लार्जेस्ट economy है। ठीक है, यूके को हमने पिछाड़ दिया है, छठे से पांचवें रैंक पर हम आ गए हैं। ऐसा कहा, कहा जा रहा है कि अगर ऐसे ही ग्रोथ चलती रही तो हम विश्व में भी तीसरे नंबर पे आ जाएंगे और एशिया में दूसरे नंबर पे आ जाएंगे। ठीक है, इसने भारत की जीडीपी जो है वो इतनी फोरकास्ट की है कि 6.2% से लेके 3% तक ग्रो करेंगे। टॉप economy की बात करें तो वर्ल्ड में सबसे लार्जेस्ट economy अमेरिका की है, फिर China, Japan, Germany second, third, fourth पे है। ठीक है, फिफ्थ पे जो है इंडिया है, पहले यूनाइटेड किंगडम था लेकिन अब हम हो गए हैं 3.5 ट्रिलियन डॉलर की यूएस डॉलर की जीडीपी के साथ। इंडिया एशिया में तीसरे नंबर पे है चाइना और जापान के बाद। 2030 तक हम विश्व में भी थर्ड आ जाएंगे और एशिया में सेकंड आ जाएंगे, ऐसा कहा जा रहा है। क्या-क्या चीजें हैं जो भारत को फेवर करती है इन सब चीजों के लिए? एक तो हमारी रैपिड ग्रोथ हो रही है आफ्टर कोरोना, ठीक है। दूसरा एफडीआई भारत में ज्यादा आ रहे हैं। तीसरा जो हमारा देश है वो यंग लोगों का ज्यादा है, यंग पॉपुलेशन है यहाँ पे। चौथा डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन इंडिया के अंदर बहुत फास्ट हो रहा है, four G, five G network जो एक्सपेक्टेड भी नहीं था इतना जल्दी भारत में हो जाएगा, वो काम भारत में हो रहा है। ग्रोथ ड्राइवर की अगर बात करें तो अपने यहाँ पे जो कंज्यूमर की स्पेंडिंग है वो सबसे बड़ी पावर है। अपने कंज्यूमर स्पेंड बहुत करते हैं जिससे economy को फ्यूल मिलता है, जिससे economy ग्रो करती है। कंट्री का डोमेस्टिक मार्केट बहुत बड़ा है, इंडस्ट्रियल सेक्टर बहुत बड़ा है, इन्वेस्टमेंट्स ज्यादा हो रही हैं, जिसके कारण इंडिया जो है वो ग्रो, ग्रो कर रहा है और कितना हो जाएगा ऐसी उम्मीदें जताई जा रही है। नेक्स्ट है नेवेली लिग्नाइट कॉर्पोरेशन यानी एनएलसी ने अपनी एक नई ब्रांच जिसका नाम है NLC India green energy limited, NLC India green energy limited जो है इसने रीन्यूएबल एनर्जी इनिशिएटिव्स को शुरू करने के लिए अपना प्लान जो है वो अनवील कर दिया है। जो ये ग्रीन एनर्जी लिमिटेड है एनएलसी की ही एक सब्सिडरी होगी और इसने ये कहा है कि हमने अपना फर्स्ट बोर्ड मीटिंग कर दी है इस काम के लिए, रीन्यूएबल एनर्जी में हम काम करेंगे और 5 गीगावाट इतनी कैपेसिटी की एनर्जी ग्रीन तरीके से 2030 तक दे देंगे। ठीक है, अलग-अलग देश के अंदर हम लोग 2 गीगावाट पूरे देश के अंदर 2 गीगावाट तो ऑलरेडी दे रहे हैं, अब 5 गीगावाट के नए प्लांट्स हम लगा रहे हैं। अगली और लास्ट न्यूज क्या है, Paras Aerospace receives second type certification from DGCA for its agri drone. Agri drone क्या होता है, ड्रोन्स क्या होते हैं ये तो आपको पता है, है ना, अनमैन्ड एरियल व्हीकल।
ड्रोन्स क्या करते हैं, एग्री ड्रोन्स क्या करते हैं, जैसे ऊपर से आपको फसलों के बारे में देखना है, कहाँ पे क्या कुछ स्प्रिंकल्स करना है, कुछ अगर बारिश वारिश करनी है या कुछ केमिकल का छिड़काव करना है या फसलों का ब्यौरा लेना है, ये सारा ड्रोन के माध्यम से हो रहा है। ठीक है, इसको कहते हैं एग्री ड्रोन। तो Paras Aerospace ने अभी सेकेंड टाइप सर्टिफिकेट जो है वो डीजीसीए से मिल गया है कि आप अपना पारस एग्रीकॉप्टर वी टू पॉइंट वन जो ड्रोन का नाम है ये लॉन्च कर सकते हो। ठीक है, इससे जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं इसके एग्री कंपनी के साथ वो और ज्यादा बढ़ेंगे। ये सर्टिफिकेट जो है वो डीजीसीए ही यानी डायरेक्टर जनरल डीजीसीए ही देता है। ये वाला जो सर्टिफिकेट है ड्रोन्स के लिए डीजीसीए ही देता है। और कब तक रहेगा ये आपके पास? जब तक डीजीसीए चाहेगा। जब तक इस सर्टिफिकेट को सस्पेंड नहीं किया जाता तब तक ये सर्टिफिकेट आपके पास रहेगा और आप ड्रोन्स का यूज कर सकते हो। तो ये पूरी न्यूज थी Paras Aerospace डीजीकॉप्टर को लेके। अभी आज का क्वेश्चन आपका ये है कि प्रधानमंत्री स्वनिधि जो स्कीम है वो कब लॉन्च हुई है? प्रधानमंत्री स्वनिधि जो स्कीम है वो कब लॉन्च हुई है, आपको ईयर बताना है लॉन्चिंग का। ठीक है, ये क्वेश्चन मुझे I hope उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल सही आंसर करोगे, आपने ध्यान से सुना है। Thank you so much, take care, bye bye.